अगर आप फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में वर्क करते हैं, किसी भी सेगमेंट में हो, या फिर अगर आप फार्मेसी के स्टूडेंट हैं, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के कितने सारे regulatory authorities हैं और ऑल ओवर द वर्ल्ड, और उन सारे regulatory authorities के रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैं, वो regulatory authorities एक दूसरे से कनेक्टेड कैसे हैं, या फिर वो अप्लाई कैसे करती हैं उनके अपने गाइडलाइंस को अलग-अलग कंपनीज के ऊपर। जैसे मान लीजिए कोई कंपनी अगर इंडिया में है तो उस पर कौन सी regulatory authorities के गाइडलाइंस को उसको फॉलो करना चाहिए। ऑल ओवर द वर्ल्ड में मेडिसिन बनाई जाती हैं, सेल किए जाते हैं, बहुत सारे अलग-अलग उसमें प्रोसेस होते हैं, बहुत सारे अलग-अलग फेजेस होते हैं। बट इन सारी चीज़ों को अगर हमको कंट्रोल करना है, रेगुलराइज करना है, तो वो कौन करेगा? कहीं ना कहीं गवर्नमेंट की कोई एक ऐसी बॉडी होनी चाहिए जो इनको इनके ऊपर अपने कंट्रोल रखे, इनको गाइडलाइंस प्रोवाइड करे, जो इनको अगर ये कुछ गलत करते हैं तो उस पर इनके ऊपर पेनल्टी लगाए, इनको बैन कर सकता है। तो इस तरीके से वो इंडस्ट्री पूरा सही तरीके से वर्क करेगी। कोई भी इंडस्ट्री बिना किसी भी एक बॉडी के, अथॉरिटी के वर्क नहीं कर सकती है। तो वैसे ही फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में बहुत सारे regulatory authorities हैं, कुछ नेशनल लेवल पे हैं, कुछ इंटरनेशनल लेवल पे हैं। हर एक कंट्री के पास अपनी अपनी regulatory authorities होती हैं, क्योंकि वहाँ का जो गवर्नमेंट है उन उस इंडस्ट्री को रेगुलराइज कंट्रोल करने के लिए एक अपनी अथॉरिटी बनाता है। जैसे इंडिया, इंडिया के पास cdsco है, यूएस के पास usfda है, ऑस्ट्रेलिया के पास tga है, साउथ अफ्रीका के पास mcc है, ब्राजील के पास एनवीजा है। ऐसे जितनी भी कंपनी, जितनी भी कंट्रीज हैं, सबके पास अपनी अपनी regulatory authorities हैं जहां पर ड्रग मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, सेल हो रहा है। तो आज हम, आज इस वीडियो में हम ये समझेंगे कि इन अलग-अलग regulatory authorities हैं, जैसे cdsco है, usfda है, WHO है, ich है, ये regulatory authorities का स्कोप कितना है, ये कंपनीज पर अप्लाई कैसे होती हैं। मान लीजिए अगर इंडिया में कोई कंपनी है और वो अपने मेडिसिन को मैन्युफैक्चर कर रही है, मेडिसिन, मेडिसिन को मैन्युफैक्चर करके वो इंडिया में ही उसको सेल करती है, तो उसे किस किस गाइडलाइंस को फॉलो करना पड़ेगा। तो अगर वो केवल डोमेस्टिक प्रोडक्शन करके यहाँ पर केवल डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, उसको किसी दूसरी कंट्री में कुछ भी नहीं भेज रहा, तो cdsco को जो इंडियन जीएमपी है उसको उसको फॉलो करना पड़ेगा। अगर वो सर्टिफाइड है तो वो एलिजिबल है यहाँ पर अपने मेडिसिन को सेल करने के लिए। बट अगर उसको किसी और कंट्रीज में सेल करना है, तो किसी और कंट्रीज में एक्सपोर्ट करना है, तो उसे उस कंट्री के regulatory authorities के जीएमपी को फॉलो करना पड़ेगा, उनकी और गाइडलाइन जो भी रिलेटेड हैं वो सब फॉलो करना पड़ेगा। तो इस तरीके से इंडस्ट्रीज में ये गाइडलाइंस फॉलो करना पड़ता है। अगर हम यहाँ पर हैं और हम कोई कंपनी हमारी है जो यूएस में भी एक्सपोर्ट कर रहा है, यूके में भी एक्सपोर्ट कर रहा है, बाकी गल्फ कंट्रीज में भी कर रहा है, ठीक है, यूरोपियन कंट्रीज में भी कर रहा है, तो हमें किसको इसको फॉलो करना पड़ेगा। अब जितनी सारी अथॉरिटीज़ हैं हमको सबको फॉलो करना पड़ेगा। बट होता क्या है कि अलग-अलग अथॉरिटीज़ में जिन जो, जो उन्होंने जीएमपी के बारे में बोला है, जो उन्होंने जीएलपी के बारे में बोला है, जो उन्होंने डॉक्यूमेंटेशन के बारे में बोला है, जो उन्होंने डाटा इंटीग्रिटी के बारे में बोला है, जो उन्होंने रिस्क असेसमेंट के बारे में बोला है, वो अप्रोक्सीमेटली सारे regulatory authorities का जो कंक्लूजन है वो सेम है। तो अगर आप किसी भी एक regulatory authority, जैसे सबसे हाई क्लास अगर हम किसी की भी गाइडलाइंस को समझते हैं तो वो है usfda.
जिस जो डे बाय डे अपने पॉलिसीज़ को बहुत अपग्रेड किया है और कंप्लायंस को बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट कर दिया है, उसे हर एक पॉइंट पे एकदम कंप्लीट कंप्लायंस चाहिए, कहीं पर भी डाटा इंटीग्रिटी का कोई गैप होने का चांस नहीं है। तो इस केसेस में क्या है कि अगर आप किसी अच्छे regulatory authorities को फॉलो करो, दैट मीन्स कि अगर आप टॉप को फॉलो कर रहे हैं तो अगर उसने सारे चीज़ों को कवर कर लिया है तो बाकी जो अथॉरिटीज़ हैं उनके जो रिक्वायरमेंट है वो पूरे होंगे ही, ठीक। तो इस तरीके से ही ये सारे सारे गाइडलाइंस एक दूसरे के साथ चलते हैं। अब कुछ regulatory authorities हैं जैसे ich है, जैसे WHO है, ISO है, ये सब किसी कंट्री स्पेसिफिक नहीं है, ठीक। ये कई सारे ग्रुप्स ऑफ द कंट्रीज़ के ऊपर अप्लीकेबल होते हैं। जैसे WHO को बहुत सारे अपने जो उनके हेल्थ मिशन होते हैं वहाँ पर उनको उसके लिए उस मिशन के थ्रू उनको बहुत सारे कंट्रीज़ में अपने मेडिसिन को डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो फिर अब अगर उनको डिस्ट्रीब्यूट करना है, WHO को डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो वो किसी कंट्री से वो खरीदेगा उसको। जब किसी कंट्री से उसको खरीदेगा तो उस कंट्री में जो जिस कंपनी से वो खरीदेगा उस कंपनी के पास WHO का अप्रूवल होना चाहिए, क्योंकि अगर हम WHO को सेल करने वाले हैं तो WHO का जो पैरामीटर है, जो स्टैंडर्ड है, वो तो हमें फॉलो करना पड़ेगा। तो सबसे पहले उस प्लांट को अगर WHO के थ्रू उसको सप्लाई करना है यूरोपियन कंट्रीज़ में या किसी भी कंट्रीज़ में, तो पहले उसको WHO के गाइडलाइंस को फॉलो करना पड़ेगा, WHO को रिक्वेस्ट करना पड़ेगा, वो आएंगे, ऑडिट करेंगे, अप्रूव करेंगे, देन आफ्टर आप मेडिसिन को मैन्युफैक्चर करके उनके थ्रू आप बाहर भेज सकते हैं। ich है तो ich international council for harmonisation, वो कोशिश करता है कि सारे कंट्रीज़ में जितने भी प्रैक्टिसेस होते हैं वो सिमिलर हों, वो सारे अलग अलग regulatory authorities हैं उनके बहुत सारे गाइडलाइंस को अपने प्लेटफॉर्म पे लाके हार्मोनाइज करने की कोशिश करता है, ठीक। तो इस तरीके से ये गाइडलाइंस कहीं ना कहीं प्रोडक्ट की क्वालिटी, सेफ्टी और एफिकेसी को बेहतर करने के लिए ही काम करती हैं। और ये पूरा हम एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, वीक में एक दिन एक वीडियो आएगा जिसपे हम पर्टिकुलर एक regulatory authorities पर पूरी बात करेंगे। जैसे हम usfda के बारे में बात करेंगे, cdsco के बारे में बात करेंगे, tga के बारे में बात करेंगे, MHRA के बारे में बात करेंगे। उसमें हम पर्टिकुलर एक एक regulatory authorities के बारे में समझेंगे कि उनके रोल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कैसे होती हैं, उनका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन कैसा होता है, कैसे वो इंडस्ट्रीज़ के साथ मिलकर एक अच्छे प्रोडक्ट के लिए काम करती हैं। Thank you very much.